कैसे हैं आप सब आसा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज मैं नमकिन सेम्या की रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो यहां पे मैंने कडाही रख दिया है गरम होने के लिए और मैंने सेम्या डाल दिया है जिसे हम पहलेड्राइरो और ये देखिए सेम्या हमारा ड्राइ रोस्ट हो चुका है तो इसे मैं निकाल लेती हूं एक प्लेट में और मैं इसमें डालूंगी ओईल कड़ाही में और हमारा गरम हो चुका है तो सबसे पहले मैं इसमें सरसो की दाने डालूंगी उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा वेजिटेबल जो मैंने लिया है प्याज है बीन्स है हरी मतर है और कड़ी पत्ता वो मैं डालूंगी और प्याज को हम थोड़ा सा पकाएंगे उसके बाद इ आप और भी वेजिटेबल इसमें आड़ कर सकते हैं सिमला मिर्च है और कली फ्लावर वगरा जो भी है वो भी आड़ कर सकते हैं और यहां पर मैंने टमाटार आड़ कर दिया है और उसकी बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले आड़ करेंगे तो यहां पर मैंने नमक डाल दिया और थोड़ा सा हल्दी यट किया है और इसे अच्छे से mix कर लेते हैं उसके बाद जो सेम्या हमने dry roast करके रखा है वो हम डाल देंगे इसमें और डालके अच्छे से mix करना है उसके बाद ही हम पानीया डालेंगे तो यहाँ पे मैं इसे mix कर लेती हूँ और मैंने एक glass पानी लिया है लेकिन पूरा पानी मैं एक साथ नहीं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी तो पहले मैं आधा glass पानी इसमें डालती हूँ अगर मुझे जर्वत पड़ेगी तो फिर से मैं आधा glass जो बचा है वो डाल दूँगी तो यहाँ पे मैं देख लेती हूँ तो यहाँ पे मुझे पानी की और भी जर्वत है जो जो बचा हुआ पानी है वो भी मैं इसमें डाल देती हूँ तो मैंने एक glass पानी यहाँ पे यूज़ किया है और यह देखिए हम इसको अब थोड़ी देर पका लेते हैं अब यहाँ पे मैं चेक कर लेती हूँ तो यह देखिए हमारा सेमिया जो है एकदम खिला खिला बना है और बन के तयार हो गया है बहुत ही healthy नासता है तो आप इसे जरूर बनाईए बच्चों के लिए अपने लिए जरूर बनाईए और खाईए मेरी recipe कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और यहाँ पे मैंने tablet लगा दि है तो यह देखिए गरमा गरम सेम्या हमारा तयार हो चुका है बहुत ही टेस्टी बना है यह देखिए और यह देखिए कितना कहला खला बनाया न behalf बहुत तिज़ भारिस हो रही है बारिस की आवा जा रही है तो उसे किने करिएगा